अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel. आज हम डिस्कस करेंगे टेंथ क्लास टेंथ क्लास की algo problem number six, read marks and print letter grade according to the following scheme. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि हमने यहाँ पर सबसे पहले सबसे पहले आप समझे कि इस प्रॉब्लम ने हमें लेट क्या करना है। इस प्रॉब्लम में हम सबसे पहले क्या लेट करेंगे? इस प्रॉब्लम में हमसे सबसे पहले क्या चीज़ रिक्वायर्ड है? मार्क्स रिक्वायर्ड है, सिर्फ एक चीज़ रिक्वायर्ड है, ठीक है। उसके बाद हमें स्कीम गिवन होगी हमारे प्रॉब्लम में, उसके अकॉर्डिंग हम अपने मार्क्स चेक करेंगे और फिर जो से ग्रेड होंगे उसके ग्रेड को हम क्या करवा देंगे, आउटपुट करवा देंगे। सपोज मैंने लेट किया, जो मैंने मार्क्स लेट करने हैं वो मैंने मार्क्स लेट किए 55, वो इसकी रेंज में आ रहे हैं, इसकी रेंज में मार्क्स आ रहे हैं, उसका ग्रेड क्या है, सी है। तो मैं इस प्रॉब्लम में मैं क्या प्रिंट हो गया एल्गो प्रॉब्लम में, सिक्स प्रिंट होगा। अब इस प्रॉब्लम में आपको सबसे पहले समझा दूं, इस प्रॉब्लम में हम सबसे पहले जो डिस्कस करेंगे वो एक स्टेटमेंट है, that is called go to statement. Go to statement क्या होती है उसको हम पहले समझते हैं। Go to statement causes the program to jump a specific level. मतलब क्या है यहाँ पर गो टू स्टेटमेंट का, गो टू स्टेटमेंट के नाम से ही हमें पता चल रहा है कि जाना, जंप करना, एक स्टेटमेंट से दूसरे स्टेटमेंट तक जंप करके जाना, ठीक है। अब कैसे मैं आपको समझाती हूँ। यहाँ पर देखें, हमें सबसे पहले क्या मार्क्स मैंने लेट क्या किया है, 55 मैंने लेट किया है मार्क्स अपने। तो ये तो मार्क्स नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये मार्क्स है। यहाँ पर मेरी कंडीशन क्या हो रही है, सेटिस्फाई हो रही है। ये अगर इफ़ यहाँ पर मेरी कंडीशन जो है वो सेटिस्फाई हो रही है, देन मेरा नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, आउटपुट होगा मेरा नेक्स्ट स्टेप। तो मैं डायरेक्टली यहाँ से जंप करवा के अपनी स्टेटमेंट को क्या करवा दूंगी, आउटपुट करवा दूंगी। इसीलिए मुझे इस प्रॉब्लम में कौन सी स्टेटमेंट चाहिए, गो टू स्टेटमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। अब हम आते हैं अपने मेन पार्ट की तरफ, प्लानिंग द सोल्यूशन। हम प्लानिंग द सोल्यूशन में हम सबसे पहले क्या कर रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं। सबसे पहले प्लानिंग मतलब इनपुट हमें चाहिए होती है और इनपुट में हम क्या करते हैं, जो चीज़ हमें रिक्वायर्ड हो। इस प्रॉब्लम में हमें क्या चीज़ रिक्वायर्ड है, इस प्रॉब्लम में हमें मार्क्स रिक्वायर्ड है, हमें मार्क्स चाहिए, गिवन चाहिए। और मार्क्स रिक्वायर्ड मतलब ये कौन चीज़ कौन रिक्वायर्ड करेगा, यूज़र अपनी मर्जी से कोई भी वैल्यू मार्क्स ले सकता है। अब आगे हमारे पास नेक्स्ट स्टेप क्या आ जाता है, प्रोसेसिंग। चेक द मार्क्स, मैं मार्क्स चेक करूँगी, उसके अकॉर्डिंग ग्रेड्स देखूंगी और ग्रेड्स के बाद मैं प्रिंट क्या करवा दूंगी, ग्रेड्स प्रिंट करवा दूंगी। अब हम आते हैं अपने प्रॉब्लम की तरफ। Step one is start and let the marks. मैं यहाँ पर मार्क्स लेट करती हूँ।
55। मैंने यहाँ पर मार्क्स कितना लेट किया, 55 मैंने मार्क्स यहाँ पर लेट किया। स्टेप 2 यहाँ पर देखें, स्टेप 2 मेरे पास क्या है, इफ मार्क्स ग्रेटर देन और इक्वल टू 80, मेरे मार्क्स कितना है मेरे पास 55 है। ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, ये कंडीशन सेटिस्फाई ही नहीं है तो ये प्रिंट ये नहीं करेगा। अदरवाइज गो टू स्टेटमेंट 4, किधर चला जाएगा, इस स्टेटमेंट को स्किप करेगा, डायरेक्टली किस स्टेटमेंट में आएगा, फोर्थ स्टेटमेंट में आ जाएगा। फोर्थ स्टेटमेंट में आएगा, मार्क्स चेक करेगा, मेरे मार्क्स कितने हैं, 55 है, ग्रेटर देन इक्वल टू 70, कंडीशन सेटिस्फाई कर रही है, नहीं कर रही, कंडीशन ही सेटिस्फाई नहीं है तो प्रिंट ग्रेड ए नहीं करेगा। यहाँ पर आएगा go to statement number 6, direct किस स्टेटमेंट में आएगा, 6 में आएगा। यहाँ पर देखेगा मेरी कंडीशन सेटिस्फाई कर रही है, if marks greater than equal to 50 then print grade C, ये कंडीशन मेरी सेटिस्फाई कर रही है जी, ये कंडीशन मेरी सेटिस्फाई कर रही है, ये कंडीशन मेरी सेटिस्फाई कर रही है। कौन सा ग्रेड प्रिंट होगा, सी प्रिंट होगा ग्रेड। बिल्कुल इस स्टेटमेंट में हम नहीं आएंगे, हम डायरेक्ट स्टेटमेंट में आएंगे, नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे। नेक्स्ट स्टेप हमारे पास क्या है, स्टेप नंबर 9, और स्टेप नंबर 9 पे क्या है, directly go to statement number 13। हम किस में अब चले जाएंगे, 13 में चले जाएंगे, और 13 स्टेटमेंट में हमारे पास क्या है, स्टॉप, स्टॉप करवा दिया। और यहाँ पर जो हमने स्टॉप करवा दिया है, आप देखें यहाँ पर तो हम प्रिंट करवा रहे हैं, बिल्कुल यहाँ पर हमारी वैल्यू क्या हो रही है, प्रिंट हो रही है। ये ग्रेड हमारे पास कौन सा प्रिंट हो जाएगा, सी प्रिंट हो जाएगा। एंड देन uh, स्टेप नंबर 9 पे आएंगे और गो टू स्टेटमेंट नंबर 13, और 13 में क्या है, स्टॉप, और ये मेरा प्रोग्राम क्या हो जाएगा, स्टॉप हो जाएगा। Thank you so much for watching this video. इस प्रॉब्लम में आपको कोई भी पार्ट, कोई भी पोर्शन, कोई भी स्टेप अगर समझ में नहीं आया तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।